Hey guys, once again welcome back to my channel. So guys, बाल देखिए सभी को पसंद होते हैं और बाल हमारी सुंदरता में चार चांद लगा देते हैं, लेकिन इनकी हमें बालों की केयर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो, अगर आपके बालों में देखिए जुएँ पड़ गई हैं और आप जुओं से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपको बहुत ईचिंग हो रही है, तो उसके लिए आपको एक घरेलू नुस्खा बताने वाली हूँ। अगर आप उसे यूज़ करोगे तो एक दिन में आपकी जुएँ बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। जुओं की प्रॉब्लम होती क्यों है? ये प्रॉब्लम ज़्यादातर से या तो गंदे बाल रखने की वजह से होती है या फिर एक दूसरे के अटैच होने से भी हो सकती है। ये प्रॉब्लम ज़्यादातर से बच्चों को होती है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, प्रॉब्लम होती है बहुत ज़्यादा। उसकी वजह से क्या होता है कि जब स्कैल्प में बहुत खुजली होती है और हम खुजली करते हैं तो बाल भी उसकी वजह से ही बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। तो सबसे फर्स्ट आप तो आपको अपने बालों को साफ़ रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं क्या कैसे आपको इसके लिए बनाना है। तो यहाँ पर देखिए आपको नीम की पत्ती लेनी है। नीम का पेड़ आपको कहीं पर भी मिल जाएगा और आप इसके पत्तों को फ्रिज में बहुत ही आसानी से 10-15 दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हो, लेकिन उन पत्तों को आपको पॉलीथीन में रखना होगा और उन पर पानी नहीं लगने देना होगा। तो आपको नीम की कुछ पत्ती ले लेनी है अपने बालों की अकॉर्डिंग। लेंथ कितनी है आपके बालों की, अगर लेंथ ज़्यादा है तो आप ज़्यादा पत्ती ले सकते हो, अगर बाल छोटे हैं तो थोड़े ले सकते हो। तो इन्हीं पत्तियों को हमें अच्छे से बिल्कुल वॉश कर लेना है, क्योंकि इनके अंदर जो धूल मिट्टी होती है वो भी बालों पर नहीं जाने देना है, क्योंकि धूल मिट्टी लगने से भी बाल ख़राब होते हैं, जुएं पड़ती है बालों में और बालों की जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं बहुत ज़्यादा इचिंग की वजह से। तो ये नीम की पत्तियां जो होती हैं बिल्कुल ऑर्गेनिक है और इससे कि आपके बालों में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। इस तरीके से लेना है आपको, धुल लेना है अच्छे से और मिक्सर में डाल के बहुत ही अच्छा सा पेस्ट आपको इसका बना लेना है। नीम के अंदर जो कड़वापन होता है उसकी वजह से जुएं बहुत ही जल्दी गिरती हैं और बालों से एकदम बाहर निकलने की कोशिश करती हैं, क्योंकि इसके अंदर जो कड़वापन होता है ये जुओं के लिए बिल्कुल जहर की तरह होता है। इसलिए इसकी इसको लगाकर आपको सिर्फ एक बार में ही अपने बालों में असर देखने को मिलेगा। इसे अगर आपने अच्छे से अपने पूरे बालों में लगा लिया तो देखिए लगाना कैसे, इस तरीके से लेना है आपको और स्कैल्प में लाइनिंग बनाकर बालों में अच्छे से लगा लेना है ताकि एक भी जगह ना छूट जाए। इस इसे आपको वीक में दो बार लगाना है। आपको तब तक लगे कि बिल्कुल आपको फ़ायदा नहीं हुआ है तो आप इसे तब तक लगा सकते हो। वीक में दो बार लगाइए और लगाकर आपको इसे कम से कम 10 से 15 मिनट रख देना है। अच्छे से पूरे बालों में पेस्ट लगाकर 10 से 15 मिनट रख कर ही आपको अपने बालों को शैम्पू करना है। तो शैम्पू ठंडे पानी से करिए, बिल्कुल गर्म पानी से करने की आपको ज़रूरत नहीं है। गर्म पानी से भी बाल कमज़ोर होते हैं, गिरते हैं।
तो आप ठंडे पानी से अपने बालों को शैम्पू कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जो गीले बाल होते हैं तो गीले बालों में जुएं जो होती हैं वो उनकी पकड़ कमज़ोर हो जाती है और वो नीचे आती रहती हैं। तो आपको गीले बालों में कंघी करनी है। तो जिस जैसे ही आप कंघी करोगे तो वो कंघी के साथ नीचे गिरना स्टार्ट हो जाएंगी इस तरीके से, और आपके बाल पहले की तरह बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। ना ही आपको इचिंग होगी और ना ही आपको जुओं से प्रॉब्लम फेस करनी होगी। जुएं अगर होती है बालों में तो आप कहीं भी हो, किसी के भी सामने हो, खुजली करनी ही पड़ जाती है। सो गाइस, I hope आपको ये छोटी सी रेमेडी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो thank you so much.